1 अक्टूबर से haryana सरकार अनाज मंडियों के अंदर किसानों की फसल खरीदने के लिए तैयारी शुरू कर रही है। हम पहुंचे हैं महेंद्रगढ़ की अनाज मंडी, जहां अनाज मंडी के अंदर बाजरे की खरीद शुरू होनी है। यहां इस क्षेत्र के अंदर बाजरा बहुत अधिक मात्रा के अंदर पैदा होता है। किसान अपना बाजरा लेकर इस अनाज मंडी के अंदर आता है और यहां अपना बाजरे की बिक्री करता है। उसी को लेकर जो महेंद्रगढ़ अनाज मंडी के व्यापारी हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि जो सरकार की फसल खरीदने की तैयारी है उसको लेकर कितनी तो तैयारियां की गई हैं और क्या जो सरकार बाजरे खरीद की शुरू करने जा रही है उससे आपका जो किसानों ने कितना अपलोड किया, आप किस तरीके से उस सारी कार्रवाई से संतुष्ट हैं?
मार्केट कमेटी द्वारा अभी हमें कोई सूचना नहीं दी गई है किस एजेंसी द्वारा बाजरा खरीद होगा। वैसे सरकार की पूर्ण रूप से तैयारियां है, एक से खरीदे या दो से खरीदे, और गजट नोटिफिकेशन को इनके पास आया नहीं किस एजेंसी के द्वारा बाजरा खरीदा जाएगा। सरकार की पहले ये मंशा थी कि हम पीडीएस के लिए बाजरा परचेज करेंगे, बाकी माल पे हम भावांतर देंगे। अभी उनका क्या निश्चय होता है क्या नहीं होता, इसके बारे में हमें कोई संयुक्त जानकारी नहीं है।
इन्होंने बताया कि अभी इनके पास किसी तरीके की कोई जानकारी नहीं पहुंची है, लेकिन जो अनाज मंडी के अंदर बाकी सुविधाएं हैं, जो जब किसान आएंगे यहाँ फसल लेकर तो उनको फसल के रख रखाव की और बाकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनकी कैसी व्यवस्था है?
यानी कि बाकी तो सारे मार्केट कमेटी के पास है, जो सफाई वगैरह ये सब कमेटी की आज भी करवाई है, थोड़ी बहुत सफाई जितनी मंडी में हुई है और पहले भी दो चार बार कर, करवाई है। तो सफाई तो अभी आज करवाने के बाद अब जैसे ही चार पाँच दिन बाद फिर करवा देंगे। तो लेकिन अभी इनके पास कोई सूचना नहीं है कि, कि बाजरा हमारा खरीदना है या नहीं खरीदना, इस बात की सूचना जरूर होनी चाहिए।
सूचना सब व्यापारियों का कहना है कि अभी कोई सूचना नहीं है। जो अनाज मंडी के अंदर जब किसान अपनी फसल को लेकर पहुंचेगा तो जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो इस अनाज मंडी के अंदर जिस प्रकार से शौचालय है, बाकी व्यवस्थाएं वो कैसी हैं?
शौचालय भी ठीक है, पानी की व्यवस्था भी ठीक है, सफाई कम है जी। सफाई का तो ना के बराबर है, करने के बाद भी कूड़ा यूं का यूं पड़े है।
उन्होंने बताया कि प्रशासन ने भी पूरी तरीके से सभी तैयारियां की हुई है और व्यापारी भी किसानों की फसल खरीदने के लिए तैयार है, लेकिन सरकार की अभी जो पॉलिसी है वो इन तक नहीं पहुंची है कि कितना बाजरा खरीदा जाएगा और किस प्रकार से सारी आगे की व्यवस्था होगी। अभी सभी व्यापारियों को और किसानों को सरकार की पॉलिसी का इंतजार है। Khabrain Abhi Tak के लिए कैमरा पर्सन सौरभ शर्मा के साथ सुशील शर्मा, महेंद्र।